जैसे हम ट्रेन आई ना यहां पे आई इधर वाला गेट बन था इनको उमने बेज़ा उदर से खोलो जाके कोई और खोल दिया था पूरी ट्रेन खाली थी और पूरा क्लीन था इंदम धूली ये ट्रेन अभी धूली गई है पूरा पानी पानी था लेकिन अभी इतने भर गय है पोड़ा आगे पूचेंगे तो गंदगी भर जाएगी तीन तक लिए ट्रेन वहां त्रिवंदम पूरां तक जाएगी ये साउथ जाएगी साउथ इंडिया अब हम लोग मुंबई में रहेंगे तो फिर साउथ तो पास में पड़ेगा अब देखिए हमाई खाने में है चार रोटी ये है चार चावल तबजी दाल और ये एक और सबजी ये छोला है ये पनीर है पनीर में कितनी पनीर है दो ठीज भाई एक बात बताते हैं मुंबई से हमारी बहुत पुरानी आदे जुड़ी है पापा को लेके भी गय थे बहुत कुछ और सादी के बात पहली बार जा रहे हैं तो ये वाली खुसी अलगी है चाड़े तीन बज रहे हैं और हम पहुंच चुके हैं मुंबई में वसाई रोड अभी हमको जाना है अंधेरी ए गाईज विलकम बैक टो माई न्यू व्लॉग टॉली साही का लोग नहीं बैट चुके हैं दिल्ली के लिए बस में रोड वेज में और अभी दो गंटा लगेगा मुरादाबाद नहीं चार गंटा लगेगा मुरादाबाद से दिल्ली पहुंचने में और हमारी ट्रेन दिल्ली निजामों तीन से मौनिंग के पांच बजे तो एक-दो घंटे पहले पहुंच जाएंगे अफ्ता है आजा कंचन तो भाई फाइनली हम पहुच चुके हैं दिल्ली और दिल्ली के प्लेट फॉर्म पे हैं मतलब कहां पे हैं प्लेट फॉर्म प्लेट फॉर्म नंबर एक जाने का रास्ता है लेकिन हमारी ट्रेन आएगी चार पे हां और एक चीज हम लोग को बस बहुत दूर छोड़ी थी ना बहुत प्लेट चोड़ी कि दिल्ली की गवर्रमेंट है उन्होंने अधर इस्टेट के बसे साएं उस पर पाबंदी लगा पड़ा रात के बारा बजे और आट वाली ने हमकर लूट लिया चलो चलते हैं देखो सब भी सो रहे ना पूरा खाली है हाँ एक बात एक इंट्रेस्टिंग बात और बताते हैं वो यह है कि हमारी ट्रेन जो है ना सूबा के पांच बजे थी लेकिन क्या हुआ कि वो लेट हो गई और वो आठ चालीस हो गई अरे यह साथ है यह चलिए फिर तो भाई हम लोग आ चुके हैं प्लेटफॉर्म नंबर पांच पर और यहां पर असा लग रहा कि कोई ट्रेन ही नहीं आती पूरा सूंसान है गुड मॉर्निंग जी गुड मॉर्निंग यह देखो हो गया है और अभी टाइम कितना हो रहा है साढ़े आठ बज़ रहें है और यह हमारी टेर्एन जो को मॉंबई तक ले के जाए गी और यह आई है साढ़े पज गई तो आई है साढ़े पस बज़िए हम्यार अपे एक ब्रोश पहुच गया थे इधर ही बैठे थे पागी त तुरा ले गया था, उसकी कहानी, हम आपको क्या ही बताएं, इनको पार में चोट भी लग गया, और वो यहाँ पे हैंड मौस कर रहा था, हम जाके किसी तरह बैग हमारा मिल गया, हमने कुछ बोला नहीं, लेकिन चोरी उपर से सीना चोरी भी, वो मतलब चुरा भी ले गया, ह इसको इजरा मैं इधर कर देता हूँ, अरे, इधर देखो पहले, इधर ही करो, इक काम कसा को निकलना दो उसके बाद सेट करना है, नहीं, लेकिन चीज अच्छा है, इधर ये वाली विंडू है, इधर ये वाली है, और आर एसी है, दोनों लोगों की एकी सीट है, तेईस, मजबूरी में, तेज नंबर की, लेकिन एक चीज अच्छा है, इधर ये वाली विंडू है, इधर ये वाली है, और मस्त, और हमने दोनों ट्रॉली बैग नीचे रख दिया है, जैसे ही हम ट्रेन आई, इधर वाला गेट बन था, इनको हमने बेज़ा उदर से खोलो जाके, ये कोई और कोल दिया था, पूरी ट्रेन खाली थी, और पूरा क्लीन था, इंदम धुली ये ट्रेन अभी धुली गई है, पुरा पानी पानी था, लेकिन अभी इतने भर गया है, बोड़ा आगे पहुचेंगे तो गंदगी भर जाएगी, ये तीन दे चली के ट्रेन, वहा रहे हैं, यहां से तीन जर किल्मेटर पड़ेगा दूर पड़ेगा, ये जारी ये विसाका पतनम, जारी साथ इंड्या ट्रेन ट्रेन वाकी टॉकी से बात कर रह명이 tão चलो चलो, बही एक बात बताते हैं, मुमपई से हमारी बहुत पुरानी आदे जूदी है पापा को लेके भी गये थे बहुत कुछ और साधी के बाद पहली बार जा रहे हैं तो यह वाली खुसी अलगी है एकदम अलग है तो भाई हमारी ट्रेन आठ चोवालीस पे हजरन निजामुदीन से मुंबई के लिए निकल चुकी है बाई बाई हम मतूरा पहुचे हैं और हम सुचे थे मतूरा पहुचे हैं और हम सुचे थे मतूरा में कुछ अच्छा खाय का मिली हैं लेकिन सुच्चाय मिला हैं नीठा बहुता है हमने आई आर से टीफी को खाना मंगवाया था यह आ गया है तो खोलते हैं देखते हैं क्या क्या है हमारी अवाजी नहीं आ रही है आ रही है देखिए हमाए खाने में है चार रोटी यह है चार चावल सबजी दाल और यह एक और सबजी यह चोला है यह पनीर है पनीर में कितनी पनीर है दो ठीए अब खा के देखने है टेस्ट कैसा है ट्रेन में हम लोग ज्यादा खाने नहीं खाते तो इसके लिए एक ही थाली मंगवायें प्रेश कर नहीं कर दो नहीं है नहीं हमारा खाना हो गया है और अभी हम बैठे अम्रूद वाले बढ़िया है तो अमने खरीदा अम्रूद काफी दूर तक अम्रूद का बगिया दिख रहा था अभी तो खतम हो गया है अम्रूद खरीदे अब हम खाएंगे अम्रूद मस्त वाला रात हो गया है सो चूपी रात नहीं तो एक उसुबा हो गया है दो अटफाइस थे अम्रूद के बाद आएगा वसाई रोड जहां अम्रूद पूतरना है समझी रात हो गया है सो चूपी रात नहीं तो एक उसुबा हो गया है दो अटफाइस थे अम्रूद पहुत के धानू रोड इसके बाद आएगा वसाई रोड जहां अम्रूद पूतरना है समझी यह ट्रेंड जाएगी पनवेल पनवेल होते हुआ जाएगी यह केरला तिर्वंतम पूरम यानि दम लाश्ट स्रिलंका के पास कि सारे दोपर पसंजर सब अपना लगन ठाके इदम किनारे लगा लिए जर्वी कि बढ़ियों निकाले पहले हैं कि सुमत्ति कह से आगा है उपर चाड़े तीन बज रहे हैं और हम पहुंच चुके हैं मुंबई में वसाई रोड अभी हमको जाना है अंधेरी यह पालगर म अंधेरी के लिए हमको लोकल पकड़ना होगा लेकिन चार बजे में तो हमको वेट करना है आधे गटी यह हमारी हम सफर यहां तक है पुमबई तक है इसका हड़ सी पांच मिनिट नहीं और है सब्सक्राइब कर देखिए अभी हम लोग है प्लेटफार्म नम्बर तीन पर अगला ट्रेन आने वाली है चर्च गेट फास्ट वाली तीन छपपन पर जाना कहा अन्देरी ना पूरा खाली है यह अगरे यार यह वही तो हमको लता बोरी वाली साफ बढ़ जाएगा है कि इस अड़ा टीजमेंट है लाइसी का चलो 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 अरे यार इंग भाई साब सोवा हैं तो बाई साब परवा खा लेगे यार तो अभी हम लोग पहुंच गए अन्देरी और यहीं पर जब पस टाइम आये तो चक्कर आ गया था हां आसे लगबग पांच साथ पांचे साल पहले ना हम लोग आया थे हम लोग आया थे फ्लाइट से उसके बाद हम लोग को जाना था चर्ची गेट धंका चलो आज लोकल लेकिन ओला डिसिजन दुनिया के सब सबराश डिसिजन दा आगए जब भी आप मुंबई आओ लोकल ट्रेन से जाओ पही से भी बचेंगे टाइम भी तो भाई मॉनिंग के चार चाली सो रहे हैं और वेलकम टू मुंबई वेलकम टू मुंबई यह अंधेरी स्टेशन है हम इनको जाना है साकीना का तो हम पकड़ेंगे मैक्रो और कैसी लग रही है चस्मिस कमेंट करके बताना आप लोग और भाई जे जे क्यों मुंबई सो है कमेंट करें भाई सब से मिला बब ठीक है हाँ भाई भाई यह कूंका आदत पढ़िया है